Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, अभी ICAR, ठीक है, TECHNICIAN का EXAM चल रहा। अगर आप लोगों ने अप्लाई किया है तो TECHNICIAN का मैं लिख देता हूँ, TECHNICIAN का EXAM चल रहा, ठीक है। अगर आप लोगों ने इसके लिए अप्लाई किया था तो या तो आपका EXAM हो चुका होगा या होने वाला होगा। कब से EXAM चालू था? 28 से 5 तारीख तक EXAM है, यानी 28 तारीख को था, 2 को था, ठीक है, और 4 को है और 5 को है। 28 फरवरी, 2 मार्च, 4 मार्च, 5 मार्च, ठीक है। इसमें या तो आपका EXAM हो चुका होगा या 4 को होगा या 5 को होगा, ठीक है। अगर आपका EXAM नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इसमें हम लोग STRETEGY जानेंगे कि कैसे आपको पेपर को हैंडल करना है, क्योंकि जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि काफ़ी टफ क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। उस बारे में भी बात करेंगे, एक एक करके बात करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग EXAM देने जाने वाले हैं तो इस वीडियो को पूरा देख के जाइएगा, आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा EXAM में टैकल करने में क्वेश्चन को और EXAM को। तो चलिए एक एक करके बात करते हैं। देखिए दोस्तों, 4 सेक्शन में पहले बांट लेते हैं, क्या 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 पूछा जाता है। पहला सेक्शन जीके, ये 25 क्वेश्चन होते हैं, 25 क्वेश्चन, ठीक है। दूसरा मैथ, ये कितने होते हैं? 25 क्वेश्चन, ठीक है। तीसरा साइंस सेक्शन, साइंस सेक्शन ये भी 25 क्वेश्चन, ठीक है। चौथा सोशल साइंस, ठीक है, सोशल साइंस, ये भी 25 क्वेश्चन होते हैं। अब एक एक करके बात करते हैं। देखिए जीके में, ठीक है, जीके में आपको 50% तो ऐसे होंगे जो आपको ईजिली आते होंगे। देखिए सबसे पहले जीके का लेवल क्या है EXAM में, मैं 28 तारीख से ही एनालिसिस कर रहा हूँ, तो जीके का लेवल मैं आपको बता देता हूँ, ये मॉडरेट, मॉडरेट टू टफ है, ठीक है। जीके का लेवल आपको ये मिलेगा, यानी 50% क्वेश्चन आप हैंडल कर लेंगे, आपसे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। इजी इजी क्वेश्चन होंगे। इसमें आप लोग, एक मेरा सजेशन है कि जीके में आप एक चीज़ देख के जाइएगा, क्योंकि हर एक शिफ्ट में आ रहा है, रिपोर्ट्स, रिपोर्ट्स एंड इंडेक्स, इंडेक्सेस, ठीक है, रिपोर्ट एंड इंडेक्स, ठीक है। ये 2022-2021 का। इसमें क्या क्या आता है, जैसे आपसे पूछ देगा कि ग्लोबल हेल्थ सिक्योरिटी इंडेक्स, ठीक है, ग्लोबल लिख देता हूँ, ग्लोबल हेल्थ security index, security index में पूछ देगा इंडिया का रैंक क्या है, ठीक है, यही सब पूछ देगा कि इंडिया का रैंक क्या है, ठीक है। सेम इसी तरह की ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में बताइए इंडिया का रैंक क्या है, ठीक है। इसी तरह ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स में इंडिया का रैंक क्या है, तो सेवेंटी वन है, ठीक है। आज क्वेश्चन आया था इसका, ये वाला global global food security index 2021, ये आज के शिफ्ट में आया था, थर्ड शिफ्ट में, ठीक है। तो आपको देखिए कटअप जो है ना पचपन से साठ इससे ऊपर नहीं जाएगा, क्योंकि देखिए ये तो ICAR वाले की गलती है कि आप टेंथ लेवल का EXAM निकाल के टेंथ के बच्चे भी अप्लाई किए होंगे, जब वो देख रहे होंगे कि क्वेश्चन की टेंथ टेंथ लेवल में इतने टफ क्वेश्चन आ रहे हैं, जबकि आप लोग देखिएगा जो जीके जीएस का लेवल है ना वो पीसीएस से ऊपर है और यूपीएससी से नीचे, यानी आईएएस लेवल का मान लीजिए, आईएएस लेवल का जीके जीएस पूछा जा रहा, लेकिन जो पहली बार इस EXAM में अपेयर हो रहे होंगे, टेंथ के बच्चे होंगे, ट्वेल्थ के बच्चे होंगे, वो देख के पैनिक हो रहे होंगे कि यार लेवल टेंथ में लेवल इतना है तो ग्रेजुएट वाले EXAM का कैसा लेवल होगा। देखिए ग्रेजुएट वाले EXAM में इससे भी आसान क्वेश्चन आता है, चाहे वो एसएससी सीजीएल का उठा के देख लीजिए या एसएससी सीएचएसएल का उठा के देख लीजिए, इससे आसान क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो आप पहली बार EXAM में अपीयर हो रहे हैं तो बिल्कुल पैनिक मत होइए कितना टफ क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। इसका इसका रीज़न ये भी है कि देखिए एक EXAM में इनको शॉर्ट लिस्टेड करना है कि अगर ये लोग आसान सारे शिफ्ट में आसान क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो कटअप बहुत हाई चला जाएगा, इसलिए ये लोग टफ क्वेश्चन पूछ रहे हैं क्योंकि एक ही EXAM में। तो चलिए इस मुद्दे पे नहीं बात करते हैं। अब देखिए पहला सेक्शन हो गया, अब दूसरा हम लोग पहले साइंस पे बात करेंगे, ठीक है। मैथ पे सबसे लास्ट में जाएंगे, ठीक है। साइंस पे देखिए, साइंस में केमिस्ट्री से क्वेश्चन आ रहा है ज़्यादातर, केमिस्ट्री और फिजिक्स। फिजिक्स से कैसा आ रहा, न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ रहा। न्यूमेरिकल मतलब दो लेंस वाला दे देगा या आ, ये वा, मिरर का दे देगा, मिरर फार्मूला से कुछ दे देगा और पूछ देगा बताइए इनमें से मतलब आ, इसका मिरर इमेज कहाँ बनेगा, कुछ डेटा दे देगा कि फोकल लेंथ पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट का हाइट इतना है, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं जो कि काफ़ी टफ है, टेंथ लेवल के EXAM में ऐसे क्वेश्चन नहीं आने चाहिए, ठीक है। तो इसमें से आप फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट आराम से कर लेंगे और इसका लेवल वही है, ठीक है, मीडियम से टफ है, ठीक है। सोशल साइंस, सोशल साइंस आपको आसान आ रहा है, ठीक है। सोशल साइंस में कुछ नहीं, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाइएगा हल्का सा, और आपसे लगभग सेवेंटी से एटी परसेंट क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। ये थोड़ा सा इजी लेवल के आ रहे हैं सोशल साइंस। मैंने सारे शिफ्ट का देखे हैं क्वेश्चन एनालिसिस किया है, तो ये आसान आ रहे हैं थोड़ा सा इजी, ठीक है। सोशल साइंस आपसे अच्छे से हो जाएंगे, ठीक है। तो लगभग आपसे यहाँ से सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन हो रहे हैं, ठीक है। अब मैथ की बात करते हैं। मैथ भाई साहब ये समझिए कैट लेवल का, कैट में जैसा क्वेश्चन आता है उस टाइप का या उससे भी ऊपर लेवल का, इस लेवल का पूछ रहे हैं। इतना तो कोई भी एक्सपेक्ट नहीं किया था, देखिए मैथ का, ठीक है। सीजीएल मेंस का भी लेवल उठाइएगा ना, ठीक है, सीजीएल मेंस उससे मिलता जुलता है, सी सीजीएल मेंस से मिलता जुलता है, ठीक है। लेकिन सीजीएल मेंस से भी हम बोलेंगे टफ है, काफ़ी कैलकुलेटिव है, calculative calculative and time consuming है, ठीक है। मतलब एक क्वेश्चन करने में आपको कम से कम चार से पाँच मिनट आपके ले जाएंगे, ठीक है। चाहे आप सीजीएल के स्टूडेंट क्यों ना हो, तो आप देखिए कंपटीशन सबके लिए इक्वल हो गया है, ठीक है। अगर आप लोग देखिए, एक मिनट, अब देखिए आपको कैसे हैंडल करना है मैं ये बताता हूँ। देखिए कम से कम आपको मैथ के लिए कितने 45 मिनट बचाने हैं, ठीक है। अगर आप लोग 45 मिनट बचा रहे हैं तो 15 क्वेश्चन के करीब आप लोग कर लेंगे, कितना आउट ऑफ 25 में, ठीक है, आउट ऑफ 25। ये काफ़ी अच्छा, अगर आप लोग 15 क्वेश्चन टाइम कंज्यूम करके अच्छे से, थोड़ा सा पैनिक ना होके कि लोग एक दो क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद छोड़ देते हैं कि यार हमसे नहीं होगा, ठीक है। डीआई भी काफ़ी टफ लेवल की आ रही है, ठीक है, बैंकिंग लेवल की डीआई आ रही है, तो उससे पैनिक नहीं होना है। बैंकिंग जो एसबीआई मेंस लेवल होता है उसकी उस लेवल की डीआई आ रही है, तो उससे आपको बिल्कुल पैनिक नहीं होना है, ठीक है। आपको सिर्फ टारगेट रखना है कि 25 में से 15 क्वेश्चन, ये काफ़ी बढ़िया मतलब स्कोरिंग आपका हो जाएगा। 15 क्वेश्चन कर लिए, सिलेक्शन कोई नहीं रोकेगा। टारगेट ले लीजिए कि 45 मिनट हमें बचा लेना है, देखिए। और ये कैसे होगा, पहला 30 मिनट में आप जीके कर लीजिए, साइंस कर लीजिए, सोशल साइंस जितने आते हैं। फिर दूसरा राउंड जब जाइएगा ना, इसके बाद मैथ लगिए, मैथ में ज़्यादा नहीं देना, 45 मिनट, ठीक है। और आपके पास 45 मिनट देने के बाद जितना भी होता है, ठीक है, कम से कम मेरे ख्याल से 12 से 15 तक तो अटेम्प्ट करिएगा ही करिएगा मैथ का, मेरा मानना ये है। जो नहीं बन रहा उसको स्किप करके आगे जाइए, लेकिन 25 में से 50% लेके चलिए कि 12 से 15 हमें अटेम्प्ट करना ही करना है, ठीक है। अब जो 15 मिनट बचा, 15 मिनट में दोबारा आप ये सेक्शन पे आइए, जीके पे, साइंस पे, सोशल साइंस पे, और जो कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, ठीक है, जो आपको कंफ्यूजन हो रहे थे उसमें तो कुछ तो आपको आपके सॉल्व हो जाएंगे। जैसे 10 कंफ्यूजिंग क्वेश्चन थे कि इसमें डाउट हो रहा, पढ़े हैं, इसका आंसर ए होना चाहिए कि बी होना चाहिए, उसमें से 3-4 क्वेश्चन तो आपको देखते के साथ ही दोबारा दूसरे राउंड में सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। अब क्या कहना है, इसके बाद क्या कहना है कि जिनका दो, दो ऑप्शन ही आ रहे हैं, ठीक है, दो ऑप्शन आ रहे हैं, अगर आपको लग रहा है, ठीक है, कि यही दो में से होगा, गारंटी है। जैसे चार ऑप्शन होते हैं, 1 2 3 4, चार ऑप्शन है, लग रहा है 3 नहीं होगा, 2 नहीं होगा, होगा तो 1 और 4 में से। जब आपके पास सिर्फ 2 ऑप्शन बचे ना, तो आप रिस्क ज़रूर लीजिए, या तो 1 होगा या तो 4 होगा, ठीक है। तो आप कोई एक जो आपको सबसे बेस्ट लगे वो आप रिस्क ज़रूर लीजिए, इससे आपको सिलेक्शन और नज़दीक लेके चल जाएगा। मान लीजिए 4 क्वेश्चन में ऐसा डाउट आ रहा है, ठीक है, अगर आप इसमें से 2 भी सही कर दिए तो आप औरों से कितने आगे निकल जाएंगे। और इस EXAM को पास करने के लिए आपको 50 से 55 नंबर ही चाहिए। सोचिए, आप देख लीजिए कैसे कैसे लाना है आपको, बस इतना नंबर लाना है आपको, इससे ज़्यादा रिक्वायर्ड नहीं है और इससे ज़्यादा कटअप किसी भी हाल में नहीं जाएगा, बहुत ही इससे कम ही रहने वाला है, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। तो आप लोग बिल्कुल पैनिक ना होइए। सबसे पहले आधे घंटे में आप तीनों सेक्शन कर लीजिए, जितना भी आता है। हो सकता है आपसे 30% ही इसका हो, मतलब पचहत्तर, पचहत्तर क्वेश्चन है, आपसे 30 ही क्वेश्चन हो या 25 ही क्वेश्चन हो, कोई बात नहीं, पहला राउंड में होगा, ठीक है। इसके बाद दूसरा राउंड में आपको मैथ सॉल्व करना है 45 मिनट में, 45 मिनट में। इसके बाद जो 15 मिनट बचेगा उसको फिर से इस तीस सेकेंड राउंड के लिए जीके जीएस और सोशल साइंस देखिए, ठीक है। यही मेरा सजेशन है। और काफ़ी टफ आ रहे हैं, एनसीईआरटी का जो सब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन है उस तरह का आ रहे हैं, आपको काफ़ी डिटेल नॉलेज चाहिए। ऐसा तो पीसीएस EXAM में भी नहीं पूछा जाता है, ठीक है। तो इसलिए कटअप भी काफ़ी कम रहेगा। तो बेस्ट ऑफ लक जिनका EXAM होने वाला है चार और पाँच तारीख को, आप लोग अच्छे से प्रिपेयर होके जाइए और बिल्कुल भी क्वेश्चन देख के पैनिक मत होइएगा। और जो लोग पहली बार EXAM भी दे रहे हैं वो तो बिल्कुल ये देख के मत घबराइएगा कि गवर्नमेंट जॉब में इतना कंपटीशन कैसे, इतना टफ क्वेश्चन टेंथ लेवल में आता तो आगे कैसे आएगा। आगे बहुत आसान आता है ग्रेजुएट लेवल में। नहीं विश्वास है आप एनटीपीसी का क्वेश्चन उठा के देख लीजिएगा, लेकिन इससे बिल्कुल भी पैनिक मत होइएगा, क्योंकि इसमें कोई भी एसएससी के कैंडिडेट भी जाएंगे तो उनका सिक्सटी प्लस नहीं आ सकता, इतने ज़्यादा टफ क्वेश्चन है। या यूपीएससी के भी स्टूडेंट चले जाए तो सिक्सटी प्लस नहीं आएगा। तो आप बिल्कुल पैनिक मत होइए, अच्छे से EXAM दीजिए। बेस्ट ऑफ लक आपके EXAM के लिए। और जो भी अपडेट होगा इस चैनल पे लगातार आपको मिलता रहता है। अगर आप लोग मेरे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। चलिए आप लोग का ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।